नमस्कार साथियों, आज हम लोग बात करेंगे हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू के बारे में। इनके बारे में हम लोग एक सामान्य जानकारी देखने की कोशिश करेंगे। और आप सभी लोग जानते हैं कि इस समय आपने देखा होगा कुछ सालों से पंडित जवाहर जवाहरलाल नेहरू की काफी आलोचनाएं की जा रही हैं, इन पर कई तरह के सवाल उठाए जा रहे हैं। और आप सभी जानते हैं कि जो जम्मू कश्मीर की हालत है, पीओके वाला जो क्षेत्र आप देखते हैं कि पाकिस्तान के कब्जे में है, इसके लिए आप देखिए पाकिस्तान जम्मू कश्मीर की समस्या के लिए नेहरू जी को जिम्मेदार ठहरा दिया जाता है। और आपने देखा होगा कि भारत पाकिस्तान के बंटवारे के लिए महात्मा गांधी के साथ पंडित जवाहरलाल नेहरू को भी जिम्मेदार ठहराया जाता है। और कुछ और फोटो भी आप लोगों ने देखा होगा कि सोशल मीडिया पर वायरल होती रहती है। इस तरह की फोटो आपने देखा होगा सोशल मीडिया पर वायरल होती रहती हैं और लोग कहते रहते हैं कि एक तरह से इनके लिए कई तरह के शब्द उपयोग करते रहते हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू के लिए। तो आपको बता दूं, इन्होंने देखिए इस पिक्चर्स के बारे में बताऊं तो इन्होंने कई बार इस बात को माना भी था कि इनके मित्र थी, ठीक है, उस समय आप जो भी समझ सकते हैं, अब देखिए किसी की सोच को कुछ नहीं कर सकते हैं। और ये इनकी मित्र थी, अब कैसी मित्र थी आप सभी लोग जानिए। ये आप देखिए महात्मा गांधी और नेहरू बैठे हुए हैं। और कई लोग कहते हैं कि नेहरू यानी कि पंडित जवाहरलाल नेहरू और महात्मा गांधी की बनती नहीं थी। तो आपको बता दूं इन्हों में कोई मतभेद नहीं था, बस विचारधाराओं को, मुद्दों को लेकर इनमें विवाद रहे हैं, आपसी विवाद कोई नहीं था, ठीक है। और आप देखेंगे कि ये इंदिरा गांधी है, आप सभी जानते हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू की बेटी इंदिरा गांधी। आप लोगों से एक सवाल है मेरा, एक नॉर्मल सा सवाल है, आप लोग क्या सोचते हैं, क्या आप लोगों ने कोई इतिहास की बुक पढ़ के इस तरह की घटनाओं का खंडन मतलब कोशिश की है समझने की कि सही है या गलत है, कौन से जिम्मेदार किस पद के लिए जिम्मेदार, किस कारण के लिए जिम्मेदार? आप लोग देख लीजिए अपने देश के पहले प्रधानमंत्री को, ये हैं पहले देश के प्रधानमंत्री हमारे। इनका पूरा नाम पंडित जवाहर लाल नेहरू है और इन इन्हें आप लोग चाचा नेहरू के नाम से भी जानते हैं, उपनाम है। इनकी जन्म तिथि की बात करें तो 14 नवंबर अठारह सौ नवासी को इनका जन्म होता है। कहाँ जन्म हुआ था? इलाहाबाद, उत्तर प्रदेश में। और आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश राजनीति की दृष्टि से हमेशा से ही महत्वपूर्ण रहा है। आज भी आप देखिए राजनीति की दृष्टि से उत्तर प्रदेश बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये इसलिए है क्योंकि अभी तक अगर आप देखेंगे प्रधानमंत्रियों की सूची देखें ना, तो सबसे ज्यादा प्रधानमंत्री अधिकतर आपके उत्तर प्रदेश से ही निकल के आए हुए हैं।
एक बड़ा राज्य है, जन, बड़ी जनसंख्या है, बड़े वोटर हैं। लोकसभा में आप देखिए, अभी वर्तमान की बात करें तो लोकसभा में 80 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, विधानसभा में 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं। तो आप समझ सकते हैं कि उत्तर प्रदेश कितना जरूरी है राजनीति के लिए। और ऐसा भी माना जाता है कि जो दिल्ली की गद्दी है ना, इसका रास्ता लखनऊ से होकर जाता है, ठीक है। तो इनका उत्तर प्रदेश यानी कि इलाहाबाद, जिसे प्रयागराज के नाम से आप लोग जानते हैं, यहाँ इनका जन्म होता है। इनके पिता का नाम मोतीलाल नेहरू है और इनकी माता का स्वरूप रानी, इनकी स्वरूप रानी नेहरू इनकी माता का नाम था। किनकी? पंडित जवाहरलाल नेहरू की। इनकी पत्नी की बात करें तो कमला नेहरू इनकी पत्नी का नाम था। 1916 में उनकी शादी होती है कमला नेहरू से। आप देखेंगे कि इंदिरा बेट इंदिरा गांधी इनकी बेटी थी, जिन्हें आप लोग प्रियदर्शनी के नाम से भी जानते हैं। 1917 में कमला नेहरू और जवाहरलाल नेहरू की पुत्री का जन्म होता है। कब? 1917 में, इंदिरा गांधी। और आप सभी जानते हैं कि जवाहरलाल नेहरू हिंदू थे और ब्राह्मण थे, ब्राह्मण जाति से आते थे। शिक्षा की अगर हम लोग बात करें तो हैरो कॉलेज, ट्रिनिटी लंदन और लॉ की डिग्री इन्होंने कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय से प्राप्त की और सात साल में इंग्लैंड में रहकर इन्होंने फेबियन समाजवाद और आयरिश राष्ट्रवाद की जानकारी भी हासिल की और 1912 में भी भारत लौटे और वकालत शुरू की। तो आप लोगों ने आज भी देखा होगा कि आपके यहाँ से कोई बच्चा या बच्ची पढ़ने के लिए बाहर शहर जाता है या मान लीजिए विदेश जाता है तो उसका रहन सहन बदल जाता है। आपने देखा होगा वो कोट पैंट में रहने लगता है, कहीं शादी अटेंड करता है तो बड़ा सज धज के जाता है। कई जगह आपने देखा होगा कि वो कुछ करने लगता है, सिगरेट ड्रिंक व्रिंक, तो वो कहता है कि अरे सोच आप बदलिए, बहुत बदल चुका है समय। इसी तरह के शब्द आप लोगों ने सुनने को मिलते होंगे। तो आप समझ सकते हैं कि एक लंदन से पढ़ा हुआ, विदेशों से पढ़ा हुआ एक लड़का, आप वो आप समझ सकते हैं कि वो किस तरह से रहेगा। उसके लिए आप देखिए लंदन की अधिकतर समय वहाँ रहा है, पूरी पढ़ाई उसी से उन्हीं ने की है वहाँ से। अगर हम लोग जवाहरलाल नेहरू के संघर्ष की और योगदान की बात करें तो 1912 में नेहरू जी ने नेहरू जी ने भारत लौटकर इलाहाबाद हाईकोर्ट में बैरिस्टर की के रूप में काम करना शुरू किया। 1916 में नेहरू जी ने कमला नामक युवती से विवाह कर लिया और 1917 में वे होम रूल लीग से जुड़ जाते हैं। 1919 में आप देखेंगे नेहरू जी गांधी के संपर्क में आए और जहां उनके विचारों से नेहरू जी को बहुत प्रभावित किया और राजनीति में ज्ञान इन्हीं गांधी जी के नेतृत्व से ही प्राप्त हुआ। किन्हें?
पंडित जवाहरलाल नेहरू को। यही वह समय था जब नेहरू जी ने पहली बार भारत की राजनीति में कदम रखा और उसे इतने करीब से देखा और 1919 में गांधी जी ने रॉलेट अधिनियम के खिलाफ मोर्चा संभाल रखा था। तो नेहरू जी गांधी जी के सविनय अवज्ञा आंदोलन से बहुत प्रभावित हुए और नेहरू जी के साथ उनके परिवार ने भी गांधी जी का अनुसरण किया और मोतीलाल नेहरू ने अपनी संपत्ति का त्याग कर खादी परिवेश धारण कर लिया। और 1920 से 22 में आप देखते हैं गांधी गांधी जी द्वारा जब असहयोग आंदोलन चलाया जाता है तो नेहरू जी ने सक्रिय रूप से हिस्सा लिया और इस वक्त को नेहरू जी पहली बार जेल गए और 1924 में इलाहाबाद नगर निगम के अध्यक्ष के रूप में दो वर्षों तक शहर की सेवा की इन्होंने। किन्होंने? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। 1926 में आप देखेंगे इन्होंने इस्तीफा दिया और 1926 से 28 तक नेहरू जी ने अखिल भारतीय कांग्रेस के महासचिव बने और गांधी जी को नेहरू जी में भारत देश का एक महान नेता नजर आ रहा था। और इसका आप लोगों को दायित्व आगे देखने को मिल जाएगा कि इन्हें किस तरह से महात्मा गांधी ने विरोध करके आप देखिए इन्हें प्रधानमंत्री बनाया था। 1928-29 में मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में कांग्रेस के वार्षिक सत्र का आयोजन किया गया। इस सत्र में दो गुट बने। पहले गुट में नेहरू जी एवं सुभाष चंद्र बोस ने पूर्ण स्वतंत्रता की मांग का समर्थन किया कि अब हमें पूरी आजादी चाहिए, और दूसरी गुट में आप देखेंगे मोतीलाल नेहरू और अन्य नेताओं ने सरकार के अधीन ही प्रभुत्व संपन्न राज्य की मांग की। आप देखिए कि क्या नजरिया रहा होगा कि बाप दूसरे गुट में है, बेटा दूसरे गुट में है, समझ रहे हैं आप लोग। इस दो इन, इस दो प्रस्तावों की लड़ाई में गांधी जी ने बीच का रास्ता निकाला और इन्होंने कहा कि ब्रिटेन को दो वर्षों का समय दिया जाए ताकि वे भारत को राज्य का दर्जा दें, अन्यथा कांग्रेस का एक राष्ट्र एक राष्ट्रीय लड़ाई को जन्म देगी। परंतु सरकार ने कोई उचित जवाब नहीं दिया और नेहरू जी की अध्यक्षता में दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन लाहौर में होता है और आप देखेंगे इसमें सभी ने एकमत होकर पूर्ण स्वराज की मांग का प्रस्ताव पारित किया और 26 जनवरी 1930 में लाहौर में नेहरू जी ने स्वतंत्र भारत का ध्वज फहराया और इसीलिए आप देखते हैं कि स्वतंत्रता दिवस आपका 26 जनवरी को मनाया जाता है। 1930 में गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन को जोरों से आह्वान किया और जो इतना सफल रहा कि ब्रिटिश सरकार को महत्वपूर्ण निर्णय लेने के लिए झुकना पड़ा। और 1935 में जब ब्रिटिश सरकार ने भारत अधिनियम का प्रस्ताव पारित किया तब कांग्रेस ने चुनाव लड़ने का फैसला किया और नेहरू ने चुनाव के बाहर रहकर ही पार्टी का समर्थन किया। कांग्रेस ने हर प्रदेश में सरकार बनाई, सबसे अधिक जगहों पर इसने जीत भी हासिल की। 1936 सैंतीस में नेहरू जी की कांग्रेस का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। किन्हें? नेहरू जी को। 1942 में गांधी जी के नेतृत्व में भारत छोड़ो आंदोलन के बीच नेहरू जी को गिरफ्तार कर लिया जाता है, जिसके बाद 1945 में जेल से बाहर आते हैं। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत और पाकिस्तान की आज़ादी के समय नेहरू जी ने सरकार के साथ बातचीत में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। यहाँ एक सवाल का मैं जवाब देना चाहता हूं। देखिए, आप सोचिए कि एक मान लीजिए कि एक परिवार है जिसमें कुछ मेंबर हैं, आप देखिए, और आप सोचिए कि उस परिवार में दो गुट बन जाते हैं। माँ बाप आप देखिए क्या करेंगे, और आप सोचिए कि उस गुट में डेली आप देखिए हर रोज आपकी मारपीट हो रही है, लड़ाई हो रही है, खून खराबा हो रहा है, तो बाप के पास क्या ऑप्शन बचता है? या परिवार के जो मुख्य सदस्य होगा, आप सोचिए कि मुख्य प्रधान होगा जिसके पास जिम्मेदारियां होगा, जो निर्णय लेने लायक की क्षमता में होगा, वो क्या करेगा? एक नॉर्मल सी बात है, वो कह देगा कि आप लोग अलग-अलग हो जाइए और खुश रहिए आप लोग। तो पाकिस्तान की मांग को लेकर कुछ नेताओं के अपने एक तरह से क्या थे, उनके अपने क्या अपनी महत्वाकांक्षा थी, समझ रहे हैं आप लोग, उनके मन में लालच था सबसे बड़ा पद पाने का, और इसीलिए आप देखेंगे उन्होंने पाकिस्तान की मांग की और इतना खून खराबा हुआ। आप देखेंगे कि भारत देश भर में आप देखिए धरना पे तो प्रदर्शन हो रहे थे, सब कुछ हो रहा था। उसी में आप देखें कि इस तरह का फैसला लेना पड़ा और भारत से अलग करके ये पाकिस्तान बनाना पड़ा। बांग्लादेश भी पहले पाकिस्तान का हिस्सा हुआ करता था, उन्नीस सौ सैंतालीस में पाकिस्तान के साथ अलग हुआ था। लेकिन आप सभी जानते हैं कि उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत और पाकिस्तान के बीच एक युद्ध होता है और इस युद्ध में बांग्लादेश बाहर हो जाता है, यानी कि पाकिस्तान से अलग करके बांग्लादेश का गठन होता है। और ये सब इस समय हमारे देश की प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी। कौन थी? इंदिरा गांधी। और पाकिस्तान ने घुटने टेक देता है इस युद्ध में। फिर आप देखेंगे कि उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत की आज़ादी मिलने पर जब भावी प्रधानमंत्री के लिए कांग्रेस में मतदान शुरू हुआ तो सरदार वल्लभ भाई पटेल, आचार्य कृपलानी को सबसे अधिक वोट मिले, लेकिन महात्मा गांधी के कहने पर दोनों ने अपना नाम वापस ले लिया और पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्र भारत के पहले प्रधानमंत्री बनते हैं। कई लोग यहाँ भी कहते रहते हैं कि अगर आप देखिए सरदार वल्लभ भाई पटेल अगर देश के प्रधानमंत्री होते तो कुछ और ही नज़ारा होता, समझ रहे हैं आप लोग। तो यहाँ भी आलोचना गांधी जी की होती रहती है, नेहरू जी की होती रहती है। नेहरू और पाकिस्तान और चीन के साथ भारत के संबंधों में सुधार नहीं कर पाए। उन्होंने चीन की तरह तरफ मित्रता का हाथ भी बढ़ाया, लेकिन उन्नीस सौ बासठ में चीन ने धोखे से आक्रमण कर दिया और ची-, चीन का आक्रमण जवाहरलाल नेहरू के लिए एक बड़ा झटका भी रहा था। उन्नीस सौ बासठ में आप देखते हैं कि हम लोग हार जाते हैं और इस युद्ध के लिए भी कई लोग पंडित जवाहरलाल नेहरू को ही जिम्मेदार बताने लगते हैं हार के लिए।
पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा कुछ किताबें लिखी गई, भारत और विश्व, सोवियत रूस, भारत की एकता और स्वतंत्रता, दुनिया के इतिहास का ओझरता दर्शन उन्नीस सौ उनतालीस में, विश्व इतिहास की एक झलक, डिस्कवरी ऑफ इंडिया। अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो कई बार एक क्वेश्चन पूछ लिया है, डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक कौन है? पंडित जवाहरलाल नेहरू। इस किताब को नेहरू जी ने 1944 में अहमदनगर जेल में लिखा था और इस किताब में पंडित नेहरू ने अंग्रेजी भाषा का प्रयोग किया था और इसके बाद इस पुस्तक का हिंदी समेत कई अन्य भाषाओं में भी अनुवाद किया गया। और इस पुस्तक में नेहरू जी ने सिंधु घाटी सभ्यता से लेकर भारत की आज़ादी और भारत की संस्कृति, धर्म और संघर्ष का वर्णन किया हुआ है इस पुस्तक में। और सम्मान पुरस्कार की बात करें तो भारत रत्न 1955 में नहीं दिया गया था कि नहीं पंडित जवाहरलाल नेहरू को। इनके कुछ विचार भी हैं। नागरिकता देश की सेवा में निहित है, संस्कृति मन और आत्मा का विस्तार है, असफलताएं तभी आती हैं जब हम अपने आदर्श, उद्देश्य और सिद्धांत भूल जाते हैं। दूसरे के अनुभवों से लाभ उठाने वाला बुद्धिमान होता है। लोकतंत्र और समाजवाद लक्ष्य पाने के साधन है, स्वयं में लक्ष्य नहीं। लोगों की कला उनके दिमाग का सही दर्पण है। ये भी इनके ही वक्तव्य है। आप लोग कभी नेहरू जी की विचारधारा को लिख रहे हैं तो इनका उपयोग कर सकते हैं। आप देखते होंगे कि इनके जन्मदिन दिन पर, पंडित जवाहरलाल नेहरू के जन्मदिन पर को बाल दिवस के रूप में हम लोग मनाते हैं। जवाहरलाल नेहरू जी बच्चों से बहुत प्रेम करते थे और बच्चे भी इसलिए उनके इसलिए बच्चे उन्हें चाचा नेहरू के नाम से भी जान बुलाते थे। आज भी उन्हें इस नाम से भी हम लोग बुलाते हैं। नेहरू जी बच्चों के कल्याण हेतु बहुत सोचते थे, उनके लिए सही आहार और ज़रूरतों का ख्याल रखने के समय समय पर नई योजनाओं की शुरुआत करते थे। और इसलिए प्रतिवर्ष भारत में हम सभी उनके उनको याद करते हुए सम्मान के साथ जवाहरलाल नेहरू नेहरू जी के जन्म दिवस पर बाल दिवस को हम लोग का उत्सव मनाते हैं। ठीक है। प्रधानमंत्री बनने के बाद अगर नेहरू के बड़े कामों की बात करें तो आप देखेंगे प्रधानमंत्री बनने के बाद जवाहरलाल नेहरू ने आधुनिक मूल्यों और विचारों की बात की और उन्होंने सेकुलर और लिबरल अप्रोच पर जोर दिया। उन्होंने भारत की बुनियादी एकता का एकता पर फॉर्म किया। उन्होंने लोकतांत्रिक समाजवाद की वकालत की। उन्नीस सौ इक्यावन में पहली पंचवर्षीय योजना को लागू करके भारत के औद्योगिक औद्योगिकरण को प्रोत्साहित किया। नेहरू ने उच्च शिक्षा की स्थापना करके वैज्ञानिक और तकनीकी प्रगति को बढ़ावा दिया। उन्होंने कई सामाजिक सुधारों की स्थापना की, जैसे मुफ्त सार्वजनिक शिक्षा, भारतीय बच्चों को मुफ्त खाना, महिलाओं के लिए कानूनी अधिकार, जाति के आधार पर भेदभाव को रोकने के लिए कानून भी बनाए। ठीक है। और एक बात और आपको बता दूं, हमारे देश की सुंदरता अगर आपको देखनी है तो आप लोग आज़ादी के समय देख सकते हैं कि जब आप देखिए नेहरू यानी पंडित जवाहरलाल नेहरू की मंत्रिमंडल का गठन होता है तो हम उसमें होम मिनिस्टर सरदार वल्लभ भाई पटेल को बनाया जाता है। और गृह, आप देखिए कानून मंत्री किन्हें बनाया जाता है? भीमराव अंबेडकर साहब को बनाया जाता है। और आप सभी जानते हैं कि चाहे आपके सरदार वल्लभ भाई पटेल हों, भीमराव अंबेडकर साहब हों, इनके कई बातों को लेकर मतभेद थे, विचारधारा को लेकर भी इनकी मतभेद थी। लेकिन आप सभी जानते हैं कि अगर होम मिनिस्टर, गृह मंत्री अगर आपके सरदार वल्लभ भाई पटेल ना बनते तो शायद जो रियासतों को विलय इतनी आसानी से हो गया, जो उन्होंने रणनीति अपनाई, वो शायद हम लोग दूसरा कोई और ना अपना पाता। कहते हैं कि सरदार वल्लभ भाई पटेल एक हाथ में गन्ना लेकर जाते थे और वो अब देखिए रियासतों को बड़ा लालच देते थे पहले, और लालच नहीं देती थी तो वहाँ वो गन्ने से पिटाई करने लगते थे। कहावतें हैं ऐसी, यानी कि कहने का मतलब पहले वो बड़े प्यार से बोलते थे कि आप मिल जाइए, आपके आपके अधिकारों का ख्याल रखा जाएगा, आपका भी ख्याल रखा जाएगा, और जो नहीं मिलता था पुलिस भेज देते थे। और इसी तरह आप सभी जानते हैं कि देखिए कानून की बात करें तो सबसे अच्छा ज्ञाता कानून में भीमराव अंबेडकर साहब थे, तो उन्हें कानून के लिए रखा गया। ठीक है, तो यही हाल है। अब आती है इनकी डेथ की, तो आप सभी जानते हैं कि 1964 में मई के महीने में 27 तारीख की एक सुबह पंडित जवाहरलाल नेहरू की तबीयत अचानक खराब हुई और डॉक्टरों तथा वादियों द्वारा यह बताया गया कि उन्हें अचानक दिल का दौरा पड़ा और उसी दिन दोपहर को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अपने प्राण त्याग दिए और वीर गति को प्राप्त हो गए। एक बात और आपको जान लेनी चाहिए कि उन्नीस सौ बासठ का जब चाइना से हम लोग युद्ध हार जाते हैं तो पंडित जवाहरलाल नेहरू को एक बड़ा धक्का लगता है और तभी से वो एक तरह से कमजोर रहने लगते हैं। वो एक तरह से आप देखिए कि बड़े बुरी तरह से टूट जाते हैं, ऐसा कई किताबों में लिखा हुआ है। तो यही कहानी रही है पंडित जवाहरलाल नेहरू की। चलिए हम लोग तो अपनी प्रधानमंत्रियों की सीरीज चलाते रहेंगे। अगर आपके मन में किसी और के बारे में जानने की दिलचस्पी है उसका नाम बताइएगा, उस पर भी हम लोग बात करते रहेंगे समय समय पर।